Hello everyone. Today we are going to see the basic terms, that is critical depth, critical velocity, minimum specific energy, uh, derivations, uh, that will help you to solve the numericals. ठीक है, uh, इस प्रकार का Numerical को मैं पढ़ाया था, बता रहा था। ठीक है, उस प्रकार को Numerical समझने के लिए आपको बेसिक फार्मूलास याद रहना चाहिए कि कैसे Critical Depth का फार्मूला क्या होता है, Critical Velocity का फार्मूला क्या होता है, मिनिमम Specific Energy का फार्मूला क्या होता है, मैक्सिमम डिस्चार्ज का फार्मूला क्या होता है, उस बेस को हम लोग को निकालना है। ठीक है, तो उसको समझने के लिए सबसे पहले आपको क्या है समझना होगा, इस ग्राफ को समझना होगा। ठीक है, तो इस ग्राफ को समझने के लिए मैं इस डायग्राम में प्लॉट किया है। ठीक है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में। ठीक है, हमने Specific Energy को हम लोग वाई एक्स एक्सिस में किया है और एच क्या है आपका हाइट है जो हम लोग किसमें किया है हमने, वर्टिकली में किया है। ठीक है, तो उसको समझने के लिए सिंपल सी बात है, Specific Energy का सिंपल सा फार्मूला होता है, किसी भी टर्म में आप पढ़ लीजिएगा कि जो potential head plus kinetic head. ठीक है, हमने सिंपल सी उसी को किया है। ठीक है, तो फार्मूला हमारा है S E is equal to H plus V square upon two G. ठीक है, तो आपको ये डायग्राम प्लॉट करने के लिए, इसको प्लॉट करने के लिए आप सबसे पहले क्या करना होगा आप देखिएगा। ठीक है, अब सबसे पहले ये वाला जो लाइन है कैसे हमने प्लॉट किया उसके बारे में हम सीखेंगे। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसको ख़त्म कर देना होगा। ठीक है, तो S E is equal to H है, तो Specific Energy is directly proportional to H. तो एच हमारा क्या है, पोटेंशियल हेड है। ठीक है, एच क्या हमारा पोटेंशियल हेड है। तो हमने इसको कैसे हमने इस ग्राफ में ड्रॉ किया, इस ग्राफ में हमने ड्रॉ किया एक स्ट्रेट लाइन। ठीक है, इसका एंगल कितना होगा, 45 डिग्री होगा। ठीक है, तो सिमिलरली ये क्या हो गया आपका पोटेंशियल हेड। इस लाइन को हम लोग दर्शाएँ किससे, ईपी से। ईपी क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, सिमिलरली अब हमको क्या निकालना है, आ, ये काइनेटिक एनर्जी वाला लाइन कैसे बनेगा आप देखिएगा। इसमें आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, एच को गायब कर देना है। अब देखना है तो देखना है S E is equal to V square upon two G, तो Specific Energy is directly proportional to kinetic head. तो हमारा जो इस जो डायग्राम बनेगा कैसे बनेगा देखिएगा, जो हमारा डायग्राम बनेगा वो हमारा ऐसे बनेगा। इस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, V square upon two G. तो हमारा क्या है, ये काइनेटिक एनर्जी लाइन है। ठीक है, अब हम क्रिटिकल Specific Energy निकालते हैं किसी चीज़ का, तो हमने ऐसे दर्शाया है। ठीक है, इस ग्राफ को, इस पॉइंट को समझने के लिए हमने एक और ग्राफ बनाया है जिससे आपको समझ में आ जाएगा, देखिएगा। ठीक है, तो हमारा Specific Energy का दो, दो फार्मूला होता है, H plus V square upon two G, नहीं तो जब इसको फर्दर डिराइव करेंगे तो S C is equal to H plus Q square upon two G H square हो जाता है। तो स्मॉल क्यू क्या होता है, स्मॉल क्यू होता है caps lock Q by B. ठीक है, तो सिंपल सी बात है, Specific Energy is equal to E P plus E K. E P क्या है आपका पोटेंशियल एनर्जी, ई के क्या है काइनेटिक एनर्जी, यहाँ पे देख सकते हैं।
ठीक है, अब हम देखते हैं उस डायग्राम को, इस क्रिटिकल फ्लो को समझने के लिए तो हम लोग को इस डायग्राम को ध्यान देना होगा। ठीक है, इस टर्म को, ये क्या है आपका क्रिटिकल फ्लो है, मीन्स कि हमारा फाइंड करने के लिए Specific Energy. आप देख सकते हैं कि इसमें हमारा एक एच है, मीन्स ओवरऑल हाइट है, कहाँ पे आया जा रहा है ओवरऑल हाइट, कहाँ जा रहा है, यहाँ से हमने डॉट डॉट लाइन डाला, फिर यहाँ पे किया है। तो यहाँ पे हम ये जो हमारा है Specific Energy है, क्या होगा, H plus V square upon T G. ठीक है, यहाँ पे हमारा एनर्जी क्या होगा, मैक्सिमम होगा, और यहाँ पे एनर्जी हमारा नीचे में क्या होगा, मिनिमम होगा। तो सिमिलरली, और हमारा जैसे एक कर्व है, देख सकते हैं एक कर्व है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये क्रिटिकल, ये क्रिटिकल वाला लाइन है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिटिकल फ्लो, जहाँ पे फ्रॉड नंबर क्या हो जाता है, F R is equal to one. ठीक है, अब क्रिटिकल के ऊपर वाला लाइन है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब क्रिटिकल, जहाँ पे फ्रॉड नंबर कितना हो जाता है, लेस देन वन, उसको उसका हाइट कितना रहता है, एच टू रहता है। ठीक है, और जो हमारा क्रिटिकल फ्लो के नीचे क्या होता है, सुपर क्रिटिकल फ्लो, तो सुपर क्रिटिकल फ्लो का फ्रॉड नंबर क्या होता है, ग्रेटर देन वन, यहाँ पे दर्शाया हुआ है। ठीक है, तो एच सिमिलरली ये जो हमारा है क्रिटिकल फ्लो है उसका जो हाइट है कि किससे दर्शाया हुआ है, एच सी से। एच सी क्या हो गया, हाइट ऑफ क्रिटिकल हाइट और Critical Depth भी बोल सकते हो। ठीक है, और तो सिमिलरली इस डायग्राम से आप समझ सकते हो। तो इस डायग्राम में हमने क्या क्या देखा, H one and H two क्या है, अल्टरनेटिव डेप्थ है, किसका, डिफरेंट वेलोसिटी का, मीन्स कि हमारा जो फ्लो है कि क्रिटिकल है कि सब क्रिटिकल है, उसमें हमारा दर्शाया गया। एच सी क्या है, क्रिटिकल हाइट, जो हमारा एच सी इस डायग्राम में आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इस डायग्राम में बेसिकली हमने पढ़ा कि हम क्रिटिकल फ्लो क्या होता है, सब क्रिटिकल फ्लो क्या होता है और सुपर क्रिटिकल फ्लो क्या होता है, इस डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ये सब डायग्राम समझ गए हैं। तो अब हमको निकालना है, क्या निकालना है, क्रिटिकल वेलो Critical Depth और critical height, critical velocity, minimum specific energy, ये निकालना है। तो ये सबको निकालने के लिए बेसिक डायग्राम आपको पता होना चाहिए। ठीक है, जो हमारा ऑलरेडी मैं इसको पिछले वीडियो में बताया हूँ, ठीक है, थ्योरेटिकल बेस पे। ठीक है, तो उसी को अभी हम Numerical बेस पे करने जा रहे हैं, इसका डिराइवेशन फिर एक Numerical सॉल्व करेंगे, तो आपको क्या होगा, जो भी इससे रिलेटेड डाउट रहेगा आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो let's move into the topic. सबसे पहले हम देखते हैं किसके केस में है, रेक्टेंगुलर Channel के केस में। तो रेक्टेंगुलर Channel में हमको क्या निकालना है, critical depth, critical velocity, minimum specific energy. ठीक है, तो अब हमने क्या किया कि एक हमने रेक्टेंगुलर Channel को ड्रॉ किया, एज you can see एक रेक्टेंगुलर Channel है। ठीक है, तो इसके जो बेस है उसको हम लोग किससे डिनोट किया, बी से, इसके जो डेप्थ है उसको किससे डिनोट किया, एच से। ठीक है, तो हमने निकाला। अब हम आप जानते हैं, हम फार्मूला जानते हैं कि Specific Energy का फार्मूला होता है kinetic energy plus potential energy plus kinetic energy. तो पोटेंशियल एनर्जी वाला जो हमारा जो ग्राफ हमने ये देखा था, ठीक है, ये लाइन को, ये लाइन को, तो ये लाइन को दर्शाते हैं हम लोग एच से। ठीक है, H plus V square upon two G हमने लिख दिया। अब हम जानते हैं ये फार्मूला में कि डिस्चार्ज कैसे होगा। मोस्टली हम लोग ये सब किसके लिए पढ़ रहे हैं, फ्लो, जो भी हमारा फ्लो हो रहा है किसी भी ओपन Channel से तो कैसे होगा। तो सिंपल सी बात, डिस्चार्ज का फार्मूला क्या होता है, एरिया की एरिया ऑफ द सेक्शन और एरिया ऑफ द जो चैनल है इंटू वेलोसिटी, उससे हमारा क्या निकल जाएगा डिस्चार्ज से। तो इसको हम लोग अगर हमको वेलोसिटी निकालना था Q by A is equal to V, ठीक है, तो हमने क्या किया इसमें सब्सटीट्यूट किया Specific Energy में, तो H plus Q by A the whole square, square upon two G. अब जब हम इसको स्क्वायर को अलग करेंगे तो Q square upon A square, तो ए स्क्वायर हमारा नीचे आ जाएगा, तो S C is equal to H plus Q square upon A square upon two G. आप यहाँ से देख सकते हैं Q square upon A square two G. आप जानते हैं एरिया का फार्मूला क्या होता है, किसी चीज़ का एरिया ऑफ द सेक्शन का फार्मूला होता है तो गिवन विड्थ प्लस डेप्थ, तो हमारा बी इंटू एच है, तो हमारा क्या हो जाएगा, एरिया स्क्वायर में है तो हमारा B square into H square हो जाएगा इंटू टू जी, जो हमारा वैल्यू दिया है हमने सिमिलरली इसमें सब्सटीट्यूट किया एरिया का ये वैल्यू को निकाल के, तो हमारा B square upon A square into two G आ गया, ठीक है। अब हम जानते हैं कि हमारा जो वैल्यू आ गया हम अलग अलग करेंगे तो H plus Q square Q, Q square अब यहाँ बी स्क्वायर है तो उसको कॉमनली हम लोग अलग निकाल के Q by B the whole square लिख सकते हैं और one upon H square two G इसको लिख सकते हैं। अब हम जानते हैं कि हमारा क्यू बाई बी क्या होता है, वैल्यू ऑफ स्मॉल क्यू होता है, ठीक है, तो small Q is equal to Q by B. तो ये स्मॉल क्यू भी क्या होता है, फ्लो रेट होता है, कैप्सुलर क्यू, क्यू क्या रहता है वो भी डिस्चार्ज रहता है, फुल डिस्चार्ज रहता है, स्मॉल क्यू रहता है किसी पर्टिकुलर डिस्चार्ज का, तो उसको हम लोग स्मॉल क्यू से करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे सब्सटीट्यूट किया स्मॉल क्यू से, तो Q square upon A square upon two G, ये टर्म हमारा इससे क्या आ गया, एक Specific Energy के लिए आ गया। हमने दो फार्मूला को देखा था किसको निकालने के लिए, Specific Energy से vertical height, velocity, critical height, critical, उसको डेप्थ के नाम से भी जानते हैं, Critical Velocity और मिनिमम एनर्जी, Specific Energy. तो हम दो फार्मूला से हम लोग निकालेंगे। एक हमारा फार्मूला क्या हो जाएगा ई का, E is equal to H plus V square upon two G, नहीं तो ऐसी का हो जाएगा H plus V square Q square upon H square into two G. ये दोनों फार्मूला को इस्तेमाल करके हम लोग फर्दर हम लोग Critical Depth और क्रिटिकल हाइट निकालेंगे, ठीक है। तो हम इसमें दोनों फार्मूला को लिखा है। अब हमको क्या निकालना है, क्रिटिकल हाइट और Critical Depth, H C. Critical, C के क्या होता है, क्रिटिकल, तो एच सी को हमने डिनोट किया। तो आपको पता है कि एच सी क्या होता है, आप जानते हो एच सी में जिसका फ्रॉड नंबर इक्वल टू वन रहता है उसको हम लोग क्रिटिकल फ्लो बोलते हैं, ठीक है। तो एच सी निकालने के लिए सिंपल सी बात है, दोनों फार्मूला को मैंने लिखा है, E is equal to H plus V square upon two G, और लिखा है E is equal to H plus Q square upon two G into H square, ये दोनों फार्मूला है। तो इसमें हम लोग कौन सा फार्मूला को इस्तेमाल करेंगे निकालने के लिए, सेकंड वाला फार्मूला को। अब हमको क्या करना है, इस फार्मूला को डिराइव करना है। तो डिराइव करना है हम किसके केस में करना है, एच के केस में करना है। तो D E upon D H is equal to zero हो जाएगा, आप देख सकते हो, राइट, ये यहाँ पे देख सकते हो। तो कैसे होगा, डी ई का E two minus E one upon H two minus H one, उसे आपको ये इस पे एनर्जी प्लस उसका जो हाइट है उससे हमें निकल जाएगा। तो D upon D H is equal to zero. तो सिमिलरली हमने एच के केस में हम लोग डिराइव कर रहे हैं तो एच क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, plus Q square upon two G, यहाँ पे एच टू है, जब एच टू ऊपर जाएगा तो एच माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो एच टू जब माइनस टू हो जाएगा तो हमारा जब डिराइव करेंगे तो क्या होगा, एच प्लस एच क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, one plus minus two Q square H minus two minus one, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा एच, जब नीचे आएगा तो एच थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो अब इस टर्म को हमने इस टर्म को फर्दर सिंप्लीफिकेशन पे ऐसे लिख सकते हैं, one minus two Q square upon two G H cube, ठीक है। अब हमारा दो दो खत्म हो गया तो हमारा D E by D H हम जीरो पुट किया, ठीक, one minus Q square upon G H cube आ गया। अब हमको क्या करना है, इस टर्म को क्रिटिकल में हमको सब्स्टिट्यूट करना है, तो क्रिटिकल से सिंपल सी बात हो गया, one minus Q square Q Q square upon G H cube है, तो हमारा क्या हो जाएगा, एच सी हो जाएगा। वो किसके केस में लेना, Critical Depth निकाल रहे हैं, तो हमने उसको एच सी से सब्स्टिट्यूट किया, Q square upon G H C cube is equal to one. अब हमने क्यू स्क्वायर निकालना है तो ये हमारा इधर जाएगा, एच सी इधर जाएगा, तो Q square upon G is equal to H C cube, ठीक है। और जब एच सी निकालना है तो क्या हो जाएगा, H C is equal to Q square upon G one upon three power से, तो ये हमारा क्या निकल जाएगा, क्रिटिकल हाइट और Critical Depth, ठीक है। तो इसका फार्मूला क्या होता है, Q square upon G power of one by three is equal to H C. तो ये हमारा पहला निकल गया क्रिटिकल हाइट और Critical Depth. तो इसी को फार्मूला को इस्तेमाल करके फर्दर Numerical सॉल्व करने में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। अब आपको क्या निकालना है, Critical Velocity. तो Critical Velocity निकालने के लिए इसी टर्म को जो हमारा जो Critical Depth का जो टर्म आया उसी को फर्दर हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे। कैसे करेंगे, हम दोनों साइड को क्यूब से क्या करते हैं, क्यूबिंग करते हैं। तो हमारा Q square upon G one upon three है, क्यूब करेंगे तो three by three is equal to H C cube हो जाएगा, तो थ्री थ्री कट जाएगा तो एच सी क्यूब होगा। हमने यहाँ लिखा H C cube is equal to Q square upon G three three, तो ये खत्म हुआ। तो हमने हमने एच सी क्यूब को हमने जी उधर ले गया, ठीक है। तो हमारा H C cube into G is equal to Q square, ठीक है। तो हमने लिखा। अब हमको इसी टर्म को Q square equal to G H C cube इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अब हम जानते हैं कि क्यू क्या होता है, क्यू होता है Q by B, Q by B caps lock Q by B. तो कैप्स लॉक क्यू क्या होता है, डिस्चार्ज होता है। तो डिस्चार्ज का क्या होता है, area into velocity, given section given section of the area, नहीं तो cross section area into velocity. तो हमने सिंपल सी बात है, इस टर्म को इधर लिखा Q equal to A by B. अब हम जानते हैं कि हमारा Q into ए टर्म इधर जाएगा तो Q into A B upon A हमको वी निकालना है। अब हम जानते हैं कि एक ए क्या होता है, ए क्या होता है, एरिया ऑफ द सेक्शन, तो उसका फार्मूला क्या होता है, बी इंटू एच, जो हमारा दिया हुआ है, ठीक है। तो हमने सिमिलरली मल्टीप्लाई किया तो बी भी हमारा कैंसिल हो गया, तो Q by H is equal to V, तो Q is equal to V H हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो फिर ये जो हमारा वैल्यू आया Q is equal to V H, हमने क्या किया, एक क्यू स्क्वायर में सब्सटीट्यूट किया। आप देख सकते हो हमारा क्यू स्क्वायर है, तो क्यू स्क्वायर में सब्सटीट्यूट करेंगे तो क्या हो जाएगा, V square into H square. अब किसके केस में निकाल रहा है, क्रिटिकल के केस में, तो हमने सी ऐड किया, V C square into H C square is equal to G H C cube, ठीक है। अब हम वी सी स्क्वायर को एक साइड रखेंगे, बाकी टर्म को उधर लेके जाएंगे, तो हमने लेके गया तो G, G H C cube upon H C square, तो एच सी स्क्वायर ख़त्म, एच सी क्यूब से दो ख़त्म, तो एक एच सी बचा, तो V C square is equal to G H C. अब हम इसको क्या करेंगे, स्क्वायर से हटाएंगे तो रूट में चला जाएगा, तो V C is equal to root of G H C. तो ये आपका क्या हो गया, Critical Velocity हो गया। Critical Velocity का फार्मूला क्या होता है, V C is equal to root of, root of G into H C. तो आपको जी आपका क्या है, acceleration due to gravity, H C आपका क्या है, Critical Depth, उससे पता क्या है, Critical Velocity आपको निकल जाएगी, किसके केस में, Specific Energy वाला क्वेश्चन में, ठीक है। अब हमारा दो, दो टर्म्स को निकाला है, दो फार्मूलाज को निकाला है, कौन कौन सा फार्मूला को निकालना है, Critical Depth और क्रिटिकल हाइट फाइंड करने के लिए, तो H C is equal to Q square upon G power of one by three, ठीक है। और हमारा Critical Velocity का क्या हो गया, root of G into H C, ठीक है। तो इससे हमारा क्या निकल गया, दोनों हमारा निकल गया। अब हमको निकालना है मिनिमम Specific Energy. तो मिनिमम Specific Energy के लिए हमको सिंपल सी बात है कि दोनों फार्मूला हम लोग पढ़ा था, क्या कौन कौन सा फार्मूला पढ़ा था एनर्जी का, energy is equal to H plus, uh, uh, V square upon two G, और एक पढ़ा था, अ, E is equal to H plus, uh, Q square upon, uh, two G H square, ठीक है, ये पढ़ा था। तो हम लोग सेकंड वाला फार्मूला को इस्तेमाल करेंगे क्या करने के लिए, मिनिमम Specific Energy. तो ई को हम लोग ई मिनिमम से लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम जानते हैं कि स्मॉल क्यू क्या होता है, ठीक है, स्मॉल आप जानते हैं हमने क्या निकाला, Critical, अ, अ, हाइट निकाला था। तो हमने जो हमारा फार्मूला आया था तो क्या आया था, H C is equal to Q square upon G one power of one by three, ये वाला टर्म आया था। तो इसी टर्म में हमने क्या देखा कि क्यू स्क्वायर अपॉन जी, ठीक है, तो हमारा क्या है, क्यू स्क्वायर अपॉन जी है। आप देख सकते हैं दोनों साइड क्यूब करेंगे तो हमारा जो कैंसिल हो जाएगा, तो H C cube is equal to Q square upon G हो जाएगा। तो हम इस टर्म को जो हमारा यहाँ पे आया है, इस टर्म को लेके हम इसमें सब्सटीट्यूट करा क्यू स्क्वायर अपॉन जी, तो हम देखा तो क्यू स्क्वायर अपॉन जी हो क्या होगा, H C cube upon two H square. तो एच यहाँ पे सी हमने ऐड किया है, तो एच, एच सी स्क्वायर और एच सी क्यूब था तो दो, दो से तीन खर्च जाएगा तो एक एच सी बचेगा, तो हमने उसको लिखा। तो E minimum is equal to H C plus यहाँ वन बाई टू है तो पॉइंट फाइव हो जाएगा, पॉइंट फाइव एच सी, दोनों को ऐड करेंगे तो one point five H C और इसको हम लोग बोल सकते हैं three by two H C. तो इससे हमारा क्या निकल गया, ई मिनिमम। तो ई मिनिमम क्या होता है, सिंपल सी बात है, एनर्जी मिनिमम कहाँ होता है, जहाँ पे फ्लो वेलोसिटी थोड़ा कम होता है, थ्री बाई टू से कम होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, एनर्जी मिनिमम होगा। Critical Depth हमने एच सी देखा था, अगर उसके नीचे रहे तो हमारा क्या होगा, एनर्जी मिनिमम रहेगा। लेकिन अब हमको क्या निकालना है, ये तो हमारा निकल गया किसका, मिनिमम Specific Energy का। लेकिन अगर हम देखते हैं कि मैक्सिमम Specific Energy का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो सिंपल सी बात है, हमने फार्मूला को देखा E is equal to H plus Q square upon two G H square, ठीक है। तो हम लोग क्यू का वैल्यू जानते हैं क्यू स्क्वायर अपॉन बी। हमको किसका निकालना है, मैक्सिमम डिस्चार्ज निकालना है। तो सिमिलरली हमारा क्यू कितना स्क्वायर में दिया हुआ है, तो इसको भी स्क्वायर में करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, Q square upon B square. तो हमने इसमें सब्सटीट्यूट करा, E is equal to H plus Q square upon B square into G into H square. अब हमें एच को इस टाइम साइड ले गया तो E minus H is equal to Q square upon two G H square into B square, इस टर्म को ऐसे लिख सकते हैं। फर्दर हमने इस टर्म को ऐसा लिखा E minus H two G B square H square is equal to Q square, ठीक है। अब हम इसको क्यू स्क्वायर को हटाएंगे तो इधर रूट में चला जाएगा, तो Q is equal to root of E minus H two G B square into H square लिख सकते हैं। अब हम इसमें देख रहे हैं कि हमारा बी स्क्वायर ही एक टर्म कॉमन टर्म है, बाहर निकालते हैं तो हमारा बी बन जाता है बी ऑफ रूट ऑफ, हमने एच को ई माइनस एच से मल्टीप्लाई किया तो हमारा वैल्यू निकलेगा E H square minus H cube into two G is equal to Q. ये हमारा क्यू निकल गया, क्यू का डिस्चार्ज निकल गया। तो मैक्सिमम डिस्चार्ज कहाँ होगा, जब हम E H square minus, minus H cube दोनों को हम डिराइव कर, डिराइव, डिराइव करेंगे तो हम किसके केस में करेंगे, एच के केस में करेंगे। तो हमने डिराइव किया D E H square minus H cube upon D H, D H, तो हमारा एच है स्क्वायर है तो हमारा क्या होगा, टू एच ई हो जाएगा minus three H E two, ये हो गया, ठीक है। ये D, D E, D E upon D H है तो हमारा वो हमारा टर्म ज़ीरो हो जाएगा, हम लोग डिराइव कर रहे हैं तो zero is equal to two H E minus three H two, तो हमारा थ्री एच टू जब इधर आएगा तो हमारा क्या हो जाएगा टू एच ई, तो एक एच एक एच कैंसिल हो जाएगा तो हमारा जो वैल्यू बचेगा three H is equal to two E, और टू को इधर लाएंगे तो three by two H is equal to, इसका मतलब क्या होता है थ्री बाई टू हाइट जो और depth is equal to energy maximum, means energy maximum कहा गया जब किसी चीज़ का डेप्थ तीन बाई दो से ज़्यादा हो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मैक्सिमम वहाँ से डिस्चार्ज निकलेगा, ठीक है। तो हम लोग जब Numerical करेंगे तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं कि रिलेशन किसके बीच में, Critical Depth और Critical Velocity के बीच में हम लोग रिलेशन करके हम ये वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो ये क्या होगा, आपको क्या देगा, मैक्सिमम डिस्चार्ज देगा। जब इस ग्राफ को हम देखेंगे कि हमने इस ग्राफ में क्या क्रिटिकल निकाला, तो ये हमारा टेंजेंशियल लाइन है, ठीक है, आप देख सकते हैं टेंजेंशियल लाइन, ठीक है। तो टेंजेंशियल लाइन में दो रहा था, एक एच हमारा पोटेंशियल इधर है, E H square minus H Q हमारा ऊपर है, ठीक है। इसी के केस में हमने इसको डिराइव किया तो हमारा वैल्यू निकला three by two H is equal to E, ठीक है। इसी बेस को हम लोग इस्तेमाल करके हम Numerical सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हमने इस डिराइवेशन में क्या क्या देखा, Critical Velocity निकालने के लिए, दूसरा देखा हम लोग क्रिटिकल हाइट और Critical Depth निकालने के लिए, मिनिमम Specific Energy निकालने के लिए, फिर हमने देखा मैक्सिमम डिस्चार्ज निकालने के लिए, और चारों का फार्मूला हमने देखा। तो चारों का फार्मूला को आपको याद रखना है, और याद ये मोस्टली आपको फार्मूला याद रखना है, इस टर्म पे क्वेश्चन आता है तो उसको हम क्वेश्चन को अभी हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करके एग्जांपल के तौर पे आपको बताने जा रहे हैं, ठीक है। हमने एक एग्जाम्पल लिया है, लिया है क्या, the specific energy of flowing water through a rectangular channel of seven metre wide is six newton metre per newton, determine the maximum possible discharge through the channel. इस क्वेश्चन में बताया जा रहा है कि एक फ्लोइंग वाटर है जिसका Specific Energy है, वो कौन सा सेक्शन के लिए है, रेक्टेंगुलर सेक्शन के लिए है। उसका जो नीचे वाला विड्थ है कितना है, सात मीटर है, और उसका जो एनर्जी है सिक्स न्यूटन मीटर पर न्यूटन है। और उसको हमको क्या करना है, मैक्सिमम पॉसिबल डिस्चार्ज निकालना है इस क्वेश्चन से। तो हमारा इसमें से गिवन डेटा क्या क्या दिया हुआ है, सिंपल बी दिया हुआ है, बी कितना दिया हुआ है सेवन मीटर, और ई कितना दिया है, स्पेसिफिक एनर्जी कितना दिया है सिक्स न्यूटन मीटर पर न्यूटन। तो हमने इस डायग्राम को बनाया, इस डायग्राम में बनाया और दर्शाया, बी दर्शाया और ये हमारा एच सी है। अभी तो हमारा वैल्यू नहीं आया, लेकिन हम वैल्यू निकाले तो यहाँ लिख दिए हैं, ठीक है। और हमारा टी सी क्या टॉप विड्थ है, तो उसको हम लोग टी सी से, तो हम जानते हैं कि rectangular section B is equal to T C is equal to seven. आप यहाँ से देखते हैं रेक्टेंगुलर सेक्शन। अब हमको क्या निकालना है, रिलेशन निकालना है किसके किसके बीच में, Critical Depth और Specific Energy के बीच में। तो कैसे निकाल रिलेशन निकालेंगे, Critical Depth को हम लोग जो हमारा Specific Energy का फॉर्मूला आया था मैक्सिमम डिस्चार्ज के लिए क्या आया था, E is equal to three by two H, और इसको हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, H C is equal to H C is equal to two by three E C. किसके लिए, के लिए निकालना हम लोग, क्रिटिकल के लिए। तो हम जानते हैं कि ई सी का वैल्यू कितना दिया हुआ हमारा सिक्स न्यूटन मीटर पर न्यूटन, ठीक है। तो three by two into six, तो, तो तीन दोनों के तीन दूनी के छः, दो से कटा दो दूनी के चार, तो चार मीटर क्या हो गया आपका एच सी हो गया। एच सी आपका क्या होगा, Critical Depth. तो हमने यहाँ सब्सटीट्यूट करके लिख दिया हमने इस टाइम में एच सी, ठीक है। तो एच सी हमारा क्या हो गया, वैल्यू निकल गया, क्या निकल गया, Critical Depth का, और इसको नहीं तो क्रिटिकल हाइट निकलेगा किसका, रेक्टेंगुलर सेक्शन का, जहाँ से हमारा फ्लो हो रहा है। तो हमारा पानी का जो हाइट है कितना है, चार मीटर है। अब हमको क्या निकालना है, Critical Velocity. तो Critical Velocity का फॉर्मूला क्या होता है, V C is equal to root of G G root of G into H. तो उससे पहले हम क्या निकालना होगा, क्रिटिकल एरिया। तो क्रिटिकल एरिया को A C is equal to हम जानते हैं, जो हमारा सिंपल सी बात है रेक्टेंगुलर सेक्शन का जो हमारा रेक्टेंगुलर फार्मूला होता है बी इंटू हमारा एच होता है, जो हमारा बी दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है, तो हमारा बी भी कितना दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है, हमारा हाइट कितना निकला, चार निकला, सॉरी सेवन दिया हुआ है, और हमारा हाइट कितना निकला, चार निकला, तो सच्चा का अट्ठाईस मीटर स्क्वायर। आप यहाँ से निकाल सकते हैं क्रिटिकल एरिया, ठीक है। ये हमारा निकल गया क्रिटिकल एरिया। अब आपको क्या निकालना है, Critical Velocity. तो Critical Velocity का ऑलरेडी हम डिराइवेशन में पढ़े कि हमारा V C is equal to root of G H C Q होता है, जी एच सी होता है। तो सिमिलरली जी क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, उसका वैल्यू आपको पता है nine point eight one into H C हमारा कितना निकला है, हमारा फोर निकला है। तो nine point eight one into four हमने मल्टीप्लाई करा तो वी सी कितना निकला, जब इसको रूट से निकालेगा तो कितना निकलेगा, six point two six metre per second. ये हमारा क्या निकल गया, वी सी निकल गया। अब हमको क्या निकलना है, मैक्स मैक्सिमम डिस्चार्ज निकालना है। तो मैक्सिमम डिस्चार्ज निकालने के लिए आपका जो एरिया दिया हुआ है, और आप जानते हैं Q is equal to A into वी होता है। तो हमारा क्यू भी निकल गया, मीन्स कि ए भी निकल गया, वी भी निकल गया, तो हमने मल्टीप्लाई करा, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करा तो हमारा ए कितना है, अट्ठाईस है, और प्लस हमारा वी कितना है, six point two six metre per second है। तो दोनों को मल्टीप्लाई करा तो हमारा जो वैल्यू निकला कितना निकला, one seventy five point two seven metre cube per second. तो इससे हमारा क्या निकल गया, डिस्चार्ज निकल गया, मैक्सिमम डिस्चार्ज। तो इस फार्मूला में हमने क्या देखा, सिंपल सी बात है, बेसिक डिराइवेशन को आपको फार्मूलाज को याद रखना है और जिसमें सब्सटीट्यूट करके आपको डायरेक्ट आंसर निकालना है, ठीक है। तो इसमें आप इस इस प्रकार के Numerical को और सॉल्व कर सकते हो बाय यूजिंग दिस फार्मूला, तो जिससे आपको मदद हो जाएगी, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, बेसिकली डिराइवेशन पे ज़्यादा ध्यान देना है और फार्मूलाज को याद रखना है, ठीक है। फार्मूलाज को याद रखोगे तो इस टर्म का Numerical को सॉल्व करने आपके लिए बहुत आसान होगा, ठीक है। तो आपको अभी क्या करना है कि यू शुड प्रैक्टिस, ठीक है। आप ऐसे टाइप का Numerical को प्रैक्टिस कीजिए, अगर आपको डाउट होता है तो आप पूछिए, ठीक है। तो आप घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए और अच्छे से रहिए। धन्यवाद, थैंक यू.